हेलो स्टूडेंट्स, एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल AR STUDY GYAN पे। तो जैसा कि आज के यहाँ पर आप टॉपिक देख सकते हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स की डिमांड पे हम आपके लिए यहाँ पर ये वीडियो लेके आए कि किस प्रकार से कोटा विश्वविद्यालय यानी यूनिवर्सिटी ऑफ कोटा के बीएससी के रिजल्ट से आप परसेंटेज निकाल सकते हैं। क्योंकि आप सबको पता है कि जब रिजल्ट जारी किया जाता है तो उसमें परसेंटेज लिखी हुई नहीं होती, चाहे वो फर्स्ट ईयर का रिजल्ट हो, चाहे सेकेंड ईयर का हो, चाहे फाइनल ईयर का हो, उसमें परसेंटेज लिखी हुई नहीं होती, केवल नंबर लिखे होते हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स के डाउट भी होते हैं कि सर हम परसेंटेज किस प्रकार से निकाल सकते हैं। तो इस वीडियो में हम इसके ऊपर बात करने वाले हैं कि आप नंबर के अकॉर्डिंग यहाँ पर किस प्रकार से अपनी परसेंटेज पता लगा सकते हैं। तो आप पेशेंस में आकर इस वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखिएगा और जो भी स्टूडेंट्स इस चैनल पर नए से सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो आइए देखते हैं। तो जैसा कि स्टूडेंट्स यहाँ पर आप ये रिजल्ट देख सकते हैं, तो इसके अकॉर्डिंग हम यहाँ पर बताएंगे कि किस प्रकार से आप अपने रिजल्ट से परसेंटेज निकाल सकते हैं। तो सबसे पहले तो हम आपको यहाँ पर फॉर्मूला बताते हैं कि किसके अकॉर्डिंग यहाँ पर परसेंटेज निकाली जाती है। तो सबसे ऊपर तो होता है यहाँ पर आपका गिवन मार्क्स, यानी आपके जितने नंबर आए हैं, ओके। उसके अपॉन में होता है आपके टोटल मार्क्स, यानी टोटल कितने नंबर का पेपर आपके होता है, सब्जेक्ट सभी मिला के, वो भी हम इस वीडियो में बताएंगे इंटू हंड्रेड, ठीक है। ये आपका फॉर्मूला होता है, इसके अकॉर्डिंग आप क्या निकाल सकते हैं, परसेंटेज निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले देखिएगा कि आप सबको हम ये बता दें कि बीएससी में यहाँ पर आपके हर यहाँ पर आपके ईयर में कितने नंबर का आपके यहाँ पर टोटल आपका टोटल मार्क्स होता है। तो हम आपको बताना चाहते हैं कि यहाँ पर जैसे कि आपका एक सब्जेक्ट कितने नंबर का होता है, यहाँ पर 225 नंबर का होता है। और आप सबको पता है कि आपके बीएससी में टोटल तीन सब्जेक्ट होते हैं। तो यहाँ पर 225 को तीन से मल्टीपल करें तो आपका टोटल मार्क्स कितना हो जाएगा, यहाँ पर 675 हो जाएगा, यानी 675 आपका टोटल मार्क्स होता है पर ईयर, यानी हर ईयर में आपके कितने मार्क्स का होता है, आपके 675 नंबर का आपके होता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखिएगा जैसे कि अभी हम यहाँ पर हमें फर्स्ट ईयर की परसेंटेज निकालनी है, तो जैसे कि यहाँ पर ये रिजल्ट देख सकते हैं, ये फाइनल ईयर स्टूडेंट्स का रिजल्ट है, यानी थर्ड ईयर वाले स्टूडेंट्स का रिजल्ट है, जिसमें तीनों ईयर की उनकी परसेंटेज लिखी हुई है। जैसे उनके फर्स्ट ईयर में कितने नंबर आए थे, पार्ट फर्स्ट यहाँ पर आप देख सकते हैं, जो फर्स्ट ईयर का जब आपके रिजल्ट आएगा तो आपके केवल ऊपर नंबर लिखे हुए आएंगे, ठीक है, और बाकी के दो आपके ब्लैंक यानी खाली आएंगे। तो पहला आप देखेंगे फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स का, जैसे इनके यहाँ पर पाँच सौ बावन नंबर है, तो पाँच सौ बावन अपॉन में कितने नंबर का होता है यहाँ पर टोटल छः सौ पचहत्तर, इंटू क्या कर देंगे आप हंड्रेड कर देंगे। और इस प्रकार से आप कैलकुलेटर की मदद से आप परसेंटेज निकाल लीजिएगा। जैसे कि हम यहाँ पर परसेंटेज निकालते तो इनकी कितनी परसेंटेज बनी है, eighty one point seventy seven percentage यहाँ पर बनी है, ओके। उस प्रकार आप देखिएगा कि जो सेकंड ईयर का जब स्टूडेंट्स का रिजल्ट आएगा तो उनके एक तो यहाँ पर फर्स्ट ईयर पहले से यहाँ पर आएगा, जैसे उनके जितने भी फर्स्ट ईयर में नंबर बने थे वो पहले से यहाँ पर लिखे हुए आएंगे। और सेकंड ईयर वाले स्टूडेंट्स के यहाँ पर आपको सेकंड नंबर पर आपको दिखाई देगा पार्ट सेकंड, इसके सामने आपको सेकंड ईयर के नंबर दिखाई देंगे, ठीक है। तो जैसे कि इन स्टूडेंट्स के देख सकते हैं यहाँ पर पाँच सौ पैंतीस नंबर आए सेकंड ईयर में, और अपॉन में टोटल कितना होता है छः सौ पचहत्तर, और इंटू कर देते हैं हंड्रेड से, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा आप बताइए, तो सेवेंटी नाइन पॉइंट टू फाइव यहाँ पर परसेंटेज आ जाती है, ठीक है। बात करते हैं हम यहाँ पर फाइनल ईयर की, यानी थर्ड ईयर स्टूडेंट्स की। तो यहाँ पर आप देखिएगा जैसे पार्ट थर्ड के सामने यहाँ पर आपको अपने नंबर दिखाई देंगे कि आपके थर्ड ईयर में कितने नंबर आए थे। यहाँ पर जैसे पाँच सौ नंबर है। 531 में से यहाँ पर अपन में 675 टोटल मार्क्स होते हैं, इंटू हंड्रेड आप कर देते हैं तो यहाँ पर कितनी परसेंटेज हो जाती है, तो ये 78.66 परसेंटेज ये हो जाती है, ठीक है। तो ये थर्ड ईयर की स्टूडेंट्स की परसेंटेज हो जाती है। अब जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है वो यहाँ पर आप देखेंगे जो टोटल मार्क्स यहाँ पर लिखे हुए 1618, ये आपके सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, क्योंकि जब आप आगे कोई एग्जाम देते हैं या कोई कॉम्पिटिशन जहाँ पर भी आपके देंगे तो वहाँ पर आपकी मार्कशीट में क्या काम आएगी, आपकी जो तीनों ईयर को मिला के आपकी जो टोटल परसेंटेज है वो काम आती है। जैसे कि अगर जो स्टूडेंट्स अभी पीटीटी में यानी जो बीएड काउंसलिंग में यहाँ पर, यहाँ पर रजिस्टर कराना चाहते हैं तो उनके भी यहाँ पर जो फाइनल ईयर की यहाँ पर टोटल परसेंटेज बनेगी तीनों ईयर की, वो आपकी इंपॉर्टेंट होती है। तो वो भी हम बताते हैं किस प्रकार से आपको निकालना होता है, या और भी आप आगे कोर्सेज करते हैं तो ये जो फाइनल ईयर की परसेंटेज है वो इंपॉर्टेंट आपके होती है। यहाँ पर जो टोटल बनेगी आपकी, अभी देखिएगा आप जैसे इनकी टोटल कितनी बनी है 1618 तीनों ईयर को मिला के, और यहाँ पर आप देखेंगे छः सौ पिचहत्तर को तीन से मल्टीपल करें आप तो कितना हो जाता है 2025। तो यहाँ पर आपका कितना हो जाता है टोटल मार्क्स 2025, ओके। 1618 अपॉन 2025 इंटू आप 100 करेंगे तो यहाँ पर कितनी आ जाएगी आपकी परसेंटेज टोटल, तो 79.90 यहाँ पर परसेंटेज आ जाती है। तो यहाँ पर आपकी जो बीएससी में आपकी टोटल कितनी परसेंटेज बनी है यहाँ पर इन स्टूडेंट्स की बता रहा हूँ मैं, तो यहाँ पर 79.90 यहाँ पर परसेंटेज बनी है। तो इस प्रकार से आप परसेंटेज निकाल सकते हैं। फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स को इस प्रकार निकालनी, सेकंड ईयर के स्टूडेंट्स को इस प्रकार। अगर आप केवल थर्ड ईयर की पता लगाने चाहते हैं तो आपको यहाँ पर थर्ड ईयर की इस पर निकालनी है। और अगर आपको टोटल परसेंटेज बतानी है कि मेरी टोटल बीएससी में कितनी बनी, तो आपको जैसे यहाँ पर आपके टोटल नंबर होंगे और अपॉन में 2025 का आप क्या लगा दीजिएगा, भाग लगा दीजिएगा, ऊपर आपके जितने भी टोटल नंबर है यहाँ पर आपके, और अपॉन में जो आपके 2025 का भाग लगा के आपको इंटू हंड्रेड कर देना है और आपकी टोटल बीएससी की परसेंटेज आ जाएगी। इस प्रकार से आप फर्स्ट ईयर, सेकंड ईयर, थर्ड ईयर के स्टूडेंट्स अपनी परसेंटेज निकाल सकते हैं, ठीक है। अगर तब भी आपके कोई डाउट, कोई क्वेश्चन हो तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हो। और आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। इस वीडियो को लाइक करना ना भूले और ऐसे ही यहाँ पर Kota University की अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।